अब बात करेंगे टेक्नोलॉजिकल। तो टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट का मतलब क्या है और ये कैसे इंपैक्ट करेगा? मैंने आपसे प्रीवियस लेक्चर में कहा था, पार्ट वन में ही कहा था कि अगर इंडिया अगर कोशिश करे जाके बिजनेस करने की जापान के साथ तो ना थोड़ा मुश्किल है। जापान देखो समझना, मतलब मैं कोई सामान ले जाकर के कोशिश कर रहा हूं इंडिया में बेचने का, सॉरी मैं कोई इंडियन के तौर पे सामान लेके जाके कोशिश कर रहा हूं जापान में बेचने का, then it will be a challenge for me students. इसके पीछे का जो रीजन है ना वो ये है कि जापान डेवलपमेंट के मामले में हमसे, टेक्नोलॉजी के मामले में हमसे बहुत ज्यादा आगे है। तो अगर हम अपना बिजनेस वहां पे कोई लेकर के जाते भी हैं, देखो अब अब आ, सोच रहे हो कि इंडियन चाय वहां जाके बेच लेंगे, इस तरह का business is something different. But अगर मैं कुछ टेक्नोलॉजिकल ग्राउंड्स पे बात करना चाहता हूं जो आप होपफुली कनेक्ट कर पा रहे होंगे, जो भी स्टूडेंट जापान के बारे में थोड़ा बहुत जानते पढ़ते हैं तो आप समझ पा रहे होंगे इंडिया से बहुत से बिजनेस अगर जापान में जाएंगे तो नहीं चल पाएंगे, क्योंकि technologically we are not up to their extent, है ना। लेकिन जापान से कोई भी बिजनेस अगर इंडिया में आएगा तो उसके पूरे पूरे चांसेस होंगे ग्रो करने के, क्योंकि इंडिया अभी टेक्नोलॉजिकली डेवलप हो ही रहा है। अभी तो इंडिया टेक्नोलॉजिकली बहुत अर्ली स्टेज पे है, ठीक है, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा स्कोप है। तो टेक्नोलॉजिकल चेंज इस तरीके से स्टूडेंट्स क्या करते हैं, आपके बिजनेस को इंपैक्ट करते हैं कि अगर अगर हमें अपने बिजनेस को किसी कंट्री में लेके जाना है जो टेक्नोलॉजिकली हमसे बहुत एडवांस है, तो हमें उस तरह की कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स चाहिए होंगी, और वहां पे वो कोई भी काम किस किस तरीके से किया जाता है हमें ये भी पहले से देखना पड़ेगा, राइट। तो मैंने थोड़ा बहुत देखा सुना था, तो जापान में जो स्ट्रीट्स हैं उनको क्लीन करने के लिए वहां पे कुछ अलग तरीके के लिए लोग जो है मशीन्स को कैरी करके रोड्स को क्लीन करते हैं। लेकिन अगर आप इंडिया के किसी भी पार्ट में देखेंगे तो अभी भी जब हम रोड्स की क्लीनिंग की बात करते हैं एक सर्टेन लेवल तक, तो वही सुबह आप देखते हैं कि जो जो भी आपका म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के जो लोग होते हैं वो आते हैं और वो लोग साफ कर रहे होते हैं। हम एज सच कोई मशीन्स का इस्तेमाल करके अभी तक कोई भी इस तरीके से हम कोई भी काम नहीं करते, आप तो समझ रहे हैं बात। So that is what do I mean by कि अगर आप वो बिजनेस वहां से वहां लेके जा रहे हैं तो उनकी टेक्नोलॉजिकल रिक्वायरमेंट्स को आपको देखना पड़ेगा कि टेक्नोलॉजिकली कितनी साउंड कंट्री है, और उसी के अकॉर्डिंग आप इन्वेस्टमेंट करके अपने बिजनेस को चलाने की, ग्रो करने की सोच सकते हैं, राइट। चलो तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, technology is the application of scientific knowledge to produce goods and services which has an impact on the life of people.
It includes majorly two things, technological processes and technological products. Technological processes are methods that help in designing and production of products leading to effective as well as efficient utilization of resources and time, right? तो क्या है कि टेक्नोलॉजिकल प्रोसेसेस का मतलब क्या होता है, वो मेथड्स जो आपको डिजाइन करने में, प्रोडक्ट प्रोडक्शन करने में मदद करेंगे, जिससे कि आपका समय कम से कम लगे, ठीक है, रिसोर्सेज कम से कम लगे और आप आउटपुट ज्यादा दे पाए। जैसे कि एग्जांपल लेता हूँ, ये क्लासेस, अब ये क्लासेस जो ऑनलाइन में रिकॉर्ड करूं या मान लो लाइव भी लूं, तो ये मेरा भी समय और मेरा भी रिसोर्सेज बताएंगे। कैसे? क्योंकि स्टूडेंट अगर मैं फिजिकल भी क्लास लेता हूं, उसकी कैपेसिटी होगी, किसी भी रूम की एक एक्सटेंट पे कैपेसिटी होगी, और एक साथ अगर इतने सारे बच्चे पढ़ रहे होंगे तो उनको एक एक बच्चे को सुनना समझना मुश्किल है। ऑनलाइन में क्या है कि आप अपने कंफर्टेबल स्पेस में बैठे हैं, मैं अपने कंफर्टेबल स्पेस में बैठा हूं, और हम आराम से कितना भी क्लासेस कंडक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाइमिंग जो है वो एक बैरियर नहीं है, प्लेस जो है वो एक बैरियर नहीं है। तो ये फायदा होता है टेक्नोलॉजी का बिजनेस में यूज होने से। Over the years there has been uh, the emergence of new forms of technology such as nanotechnology, robotics, artificial intelligence. This helps business in quality production and providing innovative products. So the development of information technology has changed the way how various functions of business operate. For example, with new software such as ERP, SAP, it has become easy for MNCs to manage their inventories as well as distribution system in different countries. वो वही कहना चाहता है कि पहले हर चीजें मैनुअल थी, बट क्योंकि हम टेक्नोलॉजी की वजह से रोबोट्स बनाते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे पास आ चुका है, बिसाइड्स इसके अलावा बहुत से सॉफ्टवेयर्स है, बहुत से एप्लीकेशंस है जिनकी मदद से हमारे को डेटा फीड करने का काम करना है। बाकी जितने भी कैलकुलेशंस है, बाकी जितनी भी चीजें वो जो मशीन है वो खुद ही कर लेती है, जो टेक्नोलॉजी वो खुद ही कर लेती है, राइट। तो ये आपके पास टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट होता है, राइट। आगे हमें क्या लिखा हुआ है, Technological products are the result of technological processes having better qualities and new features, giving more satisfaction to the customers. अब देखो लगातार क्या हो रहा है, अगर मैं सेल फोन इंडस्ट्री की बात करूं तो यहाँ पे क्या है कि हर दिन नया फोन आ रहा है। कॉलिंग तो फोन से हो ही सकती थी पहले भी और अब भी, बट अब फोन्स के अंदर एडवांस फीचर जो आ रहे हैं वो कैमरा को लेकर के सबसे ज्यादा बड़ी रेस जो है वो कैमरा को लेकर के है कि कैमरा में जूम इतना हो सकता है, इस कैमरा से इतनी अच्छी क्वालिटी आ जाएगी, रात को भी अच्छे पिक्चर्स क्लिक करेगा, पिक्सल्स नहीं फटेंगे। तो आप समझ रहे हो जो कि कस्टमर चाहता है कि कस्टमर के लिए हर बार टेक्नोलॉजी एक बेटर क्वालिटी की चीज लेके आती है सो that customer ज्यादा सेटिस्फाई हो सके, right. For example case of photography, we have move from film photography to digital Digital ink providing consumers with better quality pictures which can be shared and edit in soft form easily nowadays, right? So um, uh, I think कुछ मिसिंग है, कोई नहीं। It has become imperative for companies to constantly system systems and innovate their products, ठीक है। This requires a large expenditure on research and development activities. This increase in cost is feasible if com- a company has an increase in sales. It propels companies to sell their products in foreign markets to attract more customers. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अगर आप चाइना या जापान दोनों में से किसी भी कंट्री में जा करके वहाँ बिजनेस आइडिया सोचेंगे जो कि आप इंडिया में करें, तो no one can stop you to become a millionaire in India. Reason है स्टूडेंट कि चाइना और जापान टेक्नोलॉजी के मामले में, टेक्निक्स ऑफ प्रोडक्शन के मामले में they are way far than India at the moment. मैं इंडिया को कंडेम नहीं कर रहा, बट इंडिया अभी ग्रोइंग स्टेज पे है और वो उतना ज्यादा ग्रो कर चुके हैं, तो वहाँ से कोई भी टेक्नोलॉजी को ला करके यहाँ पे अडॉप्ट करना जिससे कि सेल्स बढ़ाई जा सके वो बहुत ईजी है। जैसे I was watching a video of Japan, तो वहाँ पे क्या था कि वहाँ पे नेल, आजकल मैं देख रहा हूँ कि नेल आर्ट का बहुत ज्यादा, जो लड़कियाँ ये वीडियो देख रही हैं वो कनेक्ट कर पाएँगी। नेल आर्ट को लेकर के लड़कियों में जो प्रेजेंट जितनी भी यूथ गर्ल्स हैं उनमें एक बहुत ज्यादा क्रेज है, ठीक है, and it is time taking as well, क्योंकि वो पता नहीं क्या क्या करना पड़ता है। But Japan is this technology कि उसमें कोई मशीन सी, लाइक आप समझ रहे हो कि एक ही पर्सन को कितना इफेक्टिवली वो काम कर पा रहा है। बस एक मशीन है, उस मशीन में जैसे आपको डिजाइन चूज करना है, कोई भी डिजाइन, या आप अपना कस्टम डिजाइन लेकर के जाओ, उस मशीन में डिजाइन डालो, ठीक है, आपको मशीन के अंदर बस अपनी फिंगर्स डालनी है, जस्ट एक लाइट स्कैनर की तरह स्कैन करेगी एंड then वो प्रिंट आपके में आ जाएगा। मतलब hardly it will take few seconds, उसमें आपका काम हो गया। तो नेल एक्सटेंशन हो गया, नेल के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी चीज होगी वो सब कुछ कर देगी वो मशीन। आप समझ रहे हो कितना ज्यादा इफेक्टिव हो गया, ठीक है। अच्छा, उनके पास एक ऐसा प्रिंटर भी है कि वो printer is like more और लाइक लेस लाइक कि मैं आपको कैसे समझाऊं, आपको ऐसे दो बार जैसे मिलेंगे, उसमें और कुछ नहीं है, ठीक है। दो बार जैसे आप उसे कहीं भी ले जाके घूम लो, मतलब कैसे ऐसे फ्लैप जैसे समझ रहे हो, फ्लैप खुलने वाले जैसे दो बार से होंगे, ठीक है, थोड़े मोटे से, आप उसे कहीं भी ले जाओ, आपको कोई चीज का प्रिंट निकालना है, पेपर एक साइड से डाल दो और प्रिंट कमांड दे दो उसको, वो पूरा का पूरा प्रिंट करके आपको दे देगा। मतलब एक टाइम पे एक ही पेपर आएगा, इतने एडवांस प्रिंटर्स की तरह नहीं, लेकिन आप सोचो एक पोर्टेबल प्रिंटर जो आपके बैग में ही पड़ा रहेगा, आप कहीं भी लेके जा सकते हो। तो इस तरह के टेक्नोलॉजीज उनके पास है जो इंडिया में अभी है ही नहीं। तो when these kind of technologies will bring into the economy like India या कोई भी डेवलपिंग पार्ट के अंदर, तो वो बिजनेस बूम करना ही करना है, क्योंकि लोगों को अब ये सब चीजें अपने पास चाहिए। पहले के लोग तो अपना लैपटॉप और कंप्यूटर भी नहीं होता था, आप समझ रहे हो, कैफे पे जाकर के सारे काम करते थे, वो पर आवर के हिसाब से कैफे पे देते थे और उसके अकॉर्डिंग काम करते थे। अब पीपल अपना खुद का लैपटॉप, अपने खुद के पर्सनल कंप्यूटर्स या फिर अब इंटरनेट सब कुछ अपना ओन करते हैं। प्रिंटर भी लोगों के घर में अब देखी जाता है कि चलना छोटे छोटे प्रिंट निकालने ही होते हैं, उसके लिए कौन शॉप्स पर जाए, खुद ही कर लेंगे इतना काम तो हम।
तो ऐसी बहुत सी टेक्नोलॉजीज है स्टूडेंट जो चाइना और जापान जैसी कंट्रीज जो डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके पास है, वहां से ला करके अपने देश के अंदर अच्छा बिजनेस जो है उससे जनरेट किया जा सकता है, राइट। तो ये वही कहना चाहता है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, for example a country there is a problem of fluctuation electricity in many areas, there are frequent power cuts. It creates demand for products like voltage stabilizers and power backup systems. While in developed countries, such power problem do not exist. Hence, such products are not needed by the consumers. तो जैसा कि मैंने कहा कि इंडिया में इन्वर्टर्स वगैरह की जरूरत है ना, लेकिन तुम सोचो यूएई में जाके इन्वर्टर बना के बेचूंगा तो उनको पता ही नहीं, क्योंकि वहां प्रॉब्लम ही नहीं है। तुम जापान में जाओगे इसके लिए तो वहां भी कोई काम चलेगा नहीं तुम्हारा ये काम। इस तरीके से हमें समझना पड़ेगा कि किस जगह की टेक्नोलॉजी में क्या चीजें हैं ऑलरेडी और क्या कमी है, तो क्या कमी के साथ हम वहां जाकर के अपना बिजनेस टेक्नोलॉजिकल लेवल पे ग्रो कर सकते हैं। तो ये एनवायरनमेंट देखना जरूरी है। अब यहाँ पे मैं ग्लोबल ट्रेडिंग एनवायरनमेंट की बात की गई है। The trade among countries is is centuries old and has evolved due to various changes in the international business environment. This has already been discussed in the chapter. Let's have a look at the recent trends in the world trade and India's foreign trade. तो बस यहाँ पे मैंने कुछ जो डेटा है वो आपसे शेयर किया है। ये डेटा स्टूडेंट्स क्या करेगा, this data will definitely help you to understand, like ये डेटा इतना ज्यादा मान लें इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पे लिखा हुआ है कि 2015 में जो वर्ल्ड वाइड ट्रेड जो कर रहे थे उसकी क्या वैल्यू थी, फिर वो वैल्यू जो है वो कहाँ से कहाँ पहुंची है, क्या कम हुआ है। तो ये तो इस तरह के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते नहीं, बट इट्स जस्ट ये जो डेटा है ये आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि मतलब जैसे जैसे ईयर ऑन ईयर दुनिया आगे बढ़ती जा रही है तो ट्रेड की जो वैल्यूज है वो कंसिस्टेंट नहीं है, वो भी टाइम के साथ लगातार बढ़ती गई है। वो ट्रेड जो किसी पॉइंट पे किस लेवल पे शुरू हुआ था और जो ट्रेड आज है उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंसेस जो है स्टूडेंट्स वो आ चुके हैं, राइट। सो होपिंग दैट कि आपको, आई जस्ट होप कि आपको ये सारी चीजें जो हैं वो कंप्लीट समझ में आई होंगी, ठीक है। कोई भी चीज आपको समझ में नहीं आती तो आपके पास सारी वीडियोस हैं, आप उन्हें थोड़ा सा बैक फॉरवर्ड बैक फॉरवर्ड करिए, आपको आराम से सब समझ में आएगा। दो जो चैप्टर्स एक तरीके से हम कंप्लीट कर चुके हैं, इंट्रोडक्शन जो पोर्शन था वो हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमने बिजनेस एनवायरनमेंट समझ लिया, डोमेस्टिक लेवल पे भी आप उसे रिलेट कर सकते हैं और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी रिलेट कर सकते हैं, राइट। कमिंग लेक्चर में स्टूडेंट थोड़ा सा जो है वो कंसंट्रेट हो जाएगा towards your international business theories, थोड़ा सा मुश्किल भी मैं कहूंगा, ठीक है। मुश्किल एज इन थोड़ा टेक्निकल इन नेचर है, नॉट जनरल, इतना जनरल नहीं है, तो इसलिए तब तक इनको आराम से आप लोग पढ़ के रखो, फिर हम अपनी थ्योरीज जो है उसकी उनको ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। और क्योंकि थ्योरीज इंपॉर्टेंट है तो पेपर का पोर्शन तो कवर करेगी करेगा, तब तक इसे आप कवर करके रखो, राइट। चलो bye students, I will see you in the next video, take care.